नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, Himachal_Pradesh के b.sc nursing और पैरामेडिकल कोर्सेज के लिए आपके एप्लीकेशन फॉर्म से रिलेटेड नोटिफिकेशन आपका जारी कर दिया गया है। मैंने आपको शॉर्ट वीडियो ऑलरेडी प्रोवाइड करवा रखा है, जिसमें आपका शेड्यूल है वो अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा है, आपका कब से कब तक एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं, एग्जामिनेशन डेट वगैरह, वो सारी डिटेल हम आपको बता रखी है। इस वीडियो में हम जानेंगे आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहने वाला है, सिलेबस क्या रहेगा, एग्जाम पैटर्न और सीट मैट्रिक्स। डिटेल में आपको सारी जानकारी इस वीडियो में मिल जाएगी। जो भी आपके सारे डाउट हो वो सारे डाउट इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को दबाइए, इससे क्या आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों, आपके अटल मेडिकल रिसर्च यूनिवर्सिटी के द्वारा जो जो अपडेट आपको स-, आपकी आती रहेगी समय समय पर वीडियोज़ के माध्यम से आपको इन्फॉर्मेशन हमारे चैनल पे वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, इससे भी जो भी नोटिफिकेशन या जो भी अपडेट आए उसकी जानकारी आपको समय रहते मिल सके। तो दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो नोटिफिकेशन है b.sc nursing, post basic, MSc nursing और पैरामेडिकल कोर्सेज, साथ ही बी फार्मा का आयुर्वेदा के लिए इसका एंट्रेंस एग्जामिनेशन है 2022-23 सेशन के लिए वो कंडक्ट करवाया जाएगा। किस यूनिवर्सिटी के द्वारा? तो आपकी AMRU Atal medical research university Himachal_Pradesh के द्वारा कंडक्ट करवाया जाएगा। 2021 सेशन से ही स्टार्ट हुआ, उससे पहले एचपीयू के द्वारा सारी एडमिशन प्रोसीजर है हिमाचल स्टेट में वो कंडक्ट करवाई जाती थी, लेकिन प्रीवियस ईयर से सारा का सारा जो भी आपका एडमिशन प्रोसीजर है वो अटल मेडिकल रिसर्च यूनिवर्सिटी के द्वारा कंडक्ट करवाया जा रहा है। मैं ब्रीफली फिर से आपको शेड्यूल एक बार बता देता हूँ। जो आपके एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपके 2 अगस्त 2022 से स्टार्ट हो चुके हैं। इसमें b.sc nursing, post basic, MSc nursing जो नर्सिंग पाठ्यक्रम है उनके लिए 2 अगस्त से आपके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। इसके अलावा जो पैरामेडिकल और बी फार्मा आयुर्वेदा के लिए हैं उनके एप्लीकेशन फॉर्म है वो 4 अगस्त से स्टार्ट होंगे। एग्जामिनेशन आपकी एक ही डेट को होगी, 28 अगस्त 2022 को कंडक्ट करवाया जाएगा और आपके आवेदन करने की जो लास्ट डेट है वो 15 अगस्त 2022 है। तो वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिए। जिन्होंने भी 10+2 इस बार पास आउट किया है आपने अपने स्टेट बोर्ड से या सीबीएसई बोर्ड से, तो उन तक ये वीडियो ज़रूर पहुँचाइए, जिससे कि वो समय रहते ही अपना एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल कर सकें। आपका जो 28 अगस्त को एग्जाम होगा उसकी टाइमिंग अलग-अलग रहेगी। जो नर्सिंग पाठ्यक्रम है, जो b.sc nursing, post basic और एमएससी नर्सिंग, उनका एग्जामिनेशन है वो आपका 10 से 12 के बीच में रहेगा। पैरामेडिकल और बी फार्मा के लिए आपका एंट्रेंस एग्जामिनेशन है वो शाम का 2 से 4 बजे के बीच में रहेगा। तो ये आपका यहाँ पे एक शेड्यूल था। तो दोस्तों, Himachal_Pradesh में आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, आपका टोटल गवर्नमेंट सीट कितनी है, प्राइवेट सीट कितनी है, वो जान लेना आवश्यक है। 2022 का प्रोस्पेक्ट अभी तक जारी नहीं किया गया। हम 2021 के बेसिस पे ही जो भी इन्फॉर्मेशन है वो आपको प्रोवाइड करेंगे और 2022 के प्रोस्पेक्ट में अगर कोई भी चेंजेस आता है तो उसकी जानकारी आपको चैनल पे वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करवा दी जाएगी। सबसे पहले आपके एप्लीकेशन फ़ीस की बात की जाए तो एंट्रेंस टेस्ट एप्लीकेशन फ़ीस है वो आपकी रहने वाली है जनरल ओबीसी और उनकी जो सब कैटेगरी है उनके लिए 2000 रुपये रहेगी।
E W S B P L I R D P category उनके लिए थाउजेंड रुपीज़ है, एस सी एस टी और उनकी सब कैटेगरी के लिए थाउजेंड रुपीज़ है। ऑफिशियल वेबसाइट आपकी ये दी गई है W W W dot A M R U S P dot A C dot in. इस वेबसाइट पर जाके भी आप जो भी इन्फॉर्मेशन है वो वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की सबसे पहले बात की जाए तो फीमेल चिल्ड्रन ये ओनली फॉर फीमेल कैंडिडेट के लिए है, इसमें मेल कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर सकते। तो जो जितनी भी बीएससी नर्सिंग की सीटें हैं वो फीमेल कैंडिडेट के लिए हैं। इसमें फीमेल चिल्ड्रन और bonafide Himachali government employee, employee of autonomous bodies, wholly और जो Himachal_Pradesh के रेजिडेंट है उनके लिए यहाँ पे ये फोर इयर्स बीएससी नर्सिंग का कोर्स रखा गया है। इसमें 50% जो मैनेजमेंट कोटा की जो सीटें हैं जो प्राइवेट अनएडेड बीएससी नर्सिंग के लिए, उसके लिए जो अदर स्टेट के कैंडिडेट है वो एलिजिबल है। जैसे कि गवर्नमेंट की सारी जो सीटें हैं वो Himachal_Pradesh की जो बोनाफाइड कैंडिडेट उनके लिए रहेगी, और जो प्राइवेट की 50% सीटें हैं वो भी Himachal_Pradesh के बोनाफाइड कैंडिडेट के लिए रहेगी। अब बाकी जो प्राइवेट की 50% सीटें हैं वो अदर स्टेट के लिए है, अदर स्टेट के कैंडिडेट है वो उनमें एडमिशन ले सकते हैं। तो ये आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है कि आपको अपना जो सीट्स हैं उसमें आपको कौन से अदर स्टेट के तो उनके लिए कौन सी आपको जो कॉलेज है वो प्रोवाइड की जाएगी। एज क्राइटेरिया की बात की जाए 17 से 35 साल आपकी यहाँ पे एज क्राइटेरिया रखा गया है। रिजर्वेशन हिमाचल स्टेट के जो रूल्स एंड रेगुलेशन उनके अकॉर्डिंग दिया जाएगा। टेन प्लस टू आपका पास आउट होना चाहिए, चाहे आपने सी बी एस ई से किया हो या आपने स्टेट बोर्ड से किया हो, कहीं से भी किया हो, आपका टेन प्लस पास आउट होना चाहिए। PHYSICS, CHEMISTRY, BIOLOGY और English एक और सब्जेक्ट ये आपका होना ज़रूरी है। 45% मार्क्स आपका ज़रूरी है। अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी से रिजर्व कैटेगरी लिए 40% मार्क्स आपका यहाँ पे होना ज़रूरी है टेन प्लस टू में। जिन कैंडिडेट का टेन प्लस टू का एग्जामिनेशन दिया है और अभी तक उनका रिजल्ट नहीं आया है या उनकी मार्कशीट वगैरह नहीं आई है तो वो भी अपना एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल कर सकते हैं, और जब आपकी काउंसलिंग प्रोसेस होगी उस टाइम पे आपको अपनी जो डिटेल्स वो अपडेट करनी रहेगी। अब बात करते हैं दोस्तों आपके सीट मैट्रिक्स की। तो सीट मैट्रिक्स में सबसे पहले बात कर लेते हैं गवर्नमेंट की। गवर्नमेंट बीएससी नर्सिंग के लिए आपकी केवल दो ही कॉलेज है, एक आईजीएमसी शिमला, आपके सिस्टर निवेदिता गवर्नमेंट कॉलेज जिसमें 60 सीट है टोटल। इसके अलावा जो आपकी लाल बहादुर शास्त्री मेडिकल कॉलेज है नर चौक डिस्ट्रिक्ट मंडी में, उसमें 60 सीट है। टोटल आपकी गवर्नमेंट की 120 सीट है, ये 2021 के प्रोस्पेक्ट के अनुसार। इस बार आपकी अगर सीटें इंक्रीज होती है गवर्नमेंट की या प्राइवेट की, उसकी अपडेट आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो ये तो आपकी गवर्नमेंट की सीटें हो गई। गवर्नमेंट में एक तो आपकी फ़ीस कम होती है, क्लिनिकल प्रैक्टिस भी अच्छा खासा आपको करने को मिलता है। इसके अलावा प्राइवेट में आप यहाँ पे सीटें देख सकते हैं, हर एक कॉलेज में यहाँ पे आपको सीट दी गई है प्राइवेट की। आपका सिलेक्शन इस पर मेरिट बेस पे ही होगा, जो जितना अच्छा स्कोर करेगा उसके उतने ही चांसेस रहेंगे गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन के। जिसका एवरेज स्कोर रहेगा उसके चांसेस रहेंगे प्राइवेट में एडमिशन के। लेकिन क्वालिफाइंग स्कोर भी यहाँ पे करना होगा। क्वालिफाइंग स्कोर बिना आप काउंसलिंग में भी पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे, मतलब कि आप प्राइवेट में भी एडमिशन लेने के लिए एलिजिबल नहीं हो पाएंगे। तो यहाँ पे प्राइवेट की आप सीटें देख सकते हैं, 60 सीट यहाँ पे दी गई है। Lord Mahavira BSc nursing college Nalagarh Solan में है। तो यहाँ पे जो स्टेट कोटा की सीट है वो 30 है, मैनेजमेंट कोटा की सीट यहाँ पे 30 रखी गई है। तो यहाँ पे मैंने आपको पहले ही बताया 50% सीट स्टेट कोटा की रहेगी, 50% मैनेजमेंट कोटा की रहेगी। इन मैनेजमेंट कोटा की सीटों में किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो वो कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे प्राइवेट की अगर टोटल आप यहाँ पे कॉलेजेस की अगर बात की जाए b.sc nursing के लिए, तो b.sc nursing के लिए टोटल कॉलेजेस आपकी यहाँ पे 37 कॉलेजेस हैं प्राइवेट कॉलेजेस, जिनमें हर एक स्टेट, हर एक जो कॉलेज है उसमें जो टोटल सीट मैट्रिक्स यहाँ पे दिया गया है और इनका स्टेट कोटा और मैनेजमेंट कोटा यहाँ पे डिवाइड किया गया है। स्टेट कोटा में जो बोनाफाइड कैंडिडेट हैं, रेजिडेंट है हरियाणा के, उनके लिए सीटें रिजर्व हैं और इनमें भी जो रिजर्वेशन है आपका वो आपका हिमाचल के जो रिजर्वेशन रूल्स रखा गया उनके अकॉर्डिंग आपको प्रोवाइड किया जाएगा। एग्जामिनेशन सेंटर की बात की जाए तो एग्जामिनेशन सेंटर आपका हिमाचल में ही रहने वाले हैं, विभिन्न सिटीज़ में, जैसे कि बिलासपुर, धर्मशाला, कांगड़ा, हमीरपुर, ऊना, मंडी। इसके अलावा आप शिमला में रहेगा, रामपुर रहेगा आपका, सोलन, नाहन, कुल्लू, चंबा। 12 एग्जामिनेशन सेंटर यहाँ पे 2021 सेशन में रखे गए थे। इस बार कितने इंक्रीज किए जाते हैं वो प्रोस्पेक्ट आएगा, उसमें आपको जानकारी प्रोवाइड करवा दी जाएगी। अब सबसे इंपॉर्टेंट है आपका सिलेबस का, कि आपका सिलेबस है वो क्या-क्या पूछा जाएगा। तो सिलेबस में दोस्तों आपके BIOLOGY, CHEMISTRY और PHYSICS, ये आपके 11th और 12th NCERT based आपका पूछा जाएगा कंप्लीट। इसमें हर एक सब्जेक्ट के 25 25 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। इसके अलावा English का जिसमें ग्रामर रहने वाली है उसका 15 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। हर एक क्वेश्चन एक मार्क्स का रहने वाला है। और आपका जीके का, अब इसकी प्रिपरेशन किस तरीके से करें, टोटल आपके 100 मार्क्स का होगा, 2 घंटे का आपको टाइम दिया जाएगा। ओएमआर बेस्ड आपका पेपर होगा, कंप्यूटर बेस्ड नहीं होने वाला, ओएमआर बेस्ड होगा आपका। हर एक क्वेश्चन का एक आपको मार्क्स मिलेगा, तो 100 क्वेश्चन के 100 मार्क्स 2 आवर्स में आपको कंप्लीट करने रहेंगे। PHYSICS, CHEMISTRY, BIOLOGY आपको ये तीनों 11th और 12th NCERT based complete करनी है। English grammar जिसमें आपके एडजेक्टिव, नाउन, प्रोनाउन, आपके सिनोनिम, एंटोनिम्स या फ्रेजल वर्ब्स, ये आपको English grammar में कंप्लीट करने रहेंगे। और जीके में आपके स्टेट और नेशनल लेवल का आपका जो करंट अफेयर से रिलेटेड जीके है अधिकतर वो पूछा जाएगा। तो आपको इसकी प्रिपरेशन किस तरीके से करनी है सबसे इंपॉर्टेंट ये है, क्योंकि 28 अगस्त को ही आपका EXAM है, बहुत ही कम समय बचा है। आप अभी से अपना स्टडी पूरा फोकस करेंगे तो ही आप अपना सिलेक्शन गवर्नमेंट सीट के लिए कर पाएंगे, क्योंकि 120 सीटें ही हैं, ज़्यादा सीटें नहीं हैं। 120 सीटें, सीटों के लिए ही हर एक कैंडिडेट अपना पूरा 100% एफर्ट देगा।
तो आपको सही स्ट्रेटजी अपनानी होगी, सही स्टडी मटेरियल को फॉलो करना होगा, तो ही आप अपना सिलेक्शन ले पाएंगे। PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY के लिए मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में थ्योरी बेस्ड E-BOOK भी प्रोवाइड करवा रखी है और OBJECTIVE E-BOOK भी। अब इन दोनों को अवेल करने से फ़ायदा क्या होगा आपका, जैसे कि किसी भी चैप्टर के कंसेप्ट क्लियर नहीं है तो आप उस एक पर्टिकुलर चैप्टर का कंसेप्ट क्लियर कीजिए, फिर पर, उसका जैसे ही कंप्लीट होगा तो आप OBJECTIVE E-BOOK, book, E-BOOK से आप अपना जो क्वेश्चन प्रैक्टिस है, क्योंकि इस OBJECTIVE BOOK में ईजी, मीडियम, डिफिकल्ट तीनों लेवल के क्वेश्चन कंपाइल किए हुए मिलेंगे। तो आप थ्योरी कंप्लीट करने के बाद में जस्ट आप अगर OBJECTIVE को फॉलो करेंगे तो आपका एक भी क्वेश्चन इस तरीके का नहीं रहेगा कि आपको आए ना, किसी भी तरीके का क्वेश्चन पूछा जाए आपके एंट्रेंस एग्जामिनेशन में आप उसको ईजिली सोल्व कर पाएंगे। तो इन दोनों E-BOOK को आप ज़रूर अवेल करें। आपका 11th और 12th NCERT का एक भी क्वेश्चन इन दोनों E-BOOK से बाहर नहीं आएगा। अब नेक्स्ट रहता है आपका English का, जो जिसमें आपके 15 मार्क्स का पोर्शन आएगा। English के लिए भी मैंने E-BOOK प्रोवाइड करवा रखी है, इसमें कंप्लीट आपका ग्रामर का सिलेबस है, आप उसको ज़रूर अवेल करें। तो आपका जो ऑलमोस्ट 90 मार्क्स का पोर्शन है E-BOOK से आप कवर कर सकते हैं। अब रहा आपका जीके का, तो जीके का पोर्शन है दोस्तों, मैं वीडियोज़ के माध्यम से करंट अफेयर के लेटेस्ट क्वेश्चंस, स्टैटिक जीके के जो भी क्वेश्चंस है वो आपको वीडियोज़ के माध्यम से कवर करवा दूंगा। तो इस तरीके से आप अपना 100 मार्क्स का जो पूरा कंप्लीट पोर्शन है वो आप कवर कर सकते हैं और अपना सिलेक्शन वो गवर्नमेंट सीट के लिए निश्चित कर सकते हैं। अब आप अवेल किस तरीके से कर सकते हैं, तो तीनों E-BOOKS का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया गया है, फर्स्ट कमेंट में भी पिन किया हुआ है। जैसे सभी की प्रोसेस बिल्कुल सेम सी अवेल करने की, जैसे कि आपको OBJECTIVE E-BOOK अवेल करनी है, BIOLOGY, CHEMISTRY, PHYSICS, ती-, थ्री इन वन है, इसमें तीनों सब्जेक्ट हैं और दोनों क्लासेज के, 11th और 12th NCERT के दोनों क्लासेज के। अवेल करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया गया उस पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे इस तरीके से इंटरफेस आएगा, इसमें आपको बाय नाउ पे क्लिक करना है। बाय नाउ का आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, इस बाय नाउ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको बाय नाउ पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपको अपनी डिटेल्स फिल करनी है। डिटेल्स में आपको अपना नाम, अपनी active email ID, email ID आपकी एक्टिव होनी चाहिए जिसके आपके पास में पासवर्ड हो, फिर कॉन्टैक्ट डिटेल्स फिल करनी है और फिर आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे पेमेंट के लिए पूछा जाएगा, वहाँ पे पेमेंट ऑप्शन आपको दिया गया है। आप फ़ोन पे, Paytm, debit card, credit card, जो भी आपके पास मेथड हो उससे पेमेंट कर सकते हैं। ई फॉर्मेट में आपको E-BOOK प्रोवाइड की जाएगी। आप जैसे ही पेमेंट कंफर्म करेंगे आपको डाउनलोड फाइल का ऑप्शन आएगा, वहाँ से आप अपनी E-BOOK को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर वहाँ से नहीं कर पाते हैं तो जो ईमेल आईडी आपने यहाँ पे फिल की है इस ईमेल पे भी आपको पेमेंट कंफर्मेशन के तुरंत बाद एक मेल सेंड किया जाएगा, वहाँ से भी आप अपनी E-BOOK को डाउनलोड कर सकते हैं। ये OBJECTIVE BOOK का प्रोसेस था। सेम इसी तरीके से जो थ्योरी बेस्ड E-BOOK है उसको भी अवेल कर सकते हैं और जो English ग्रामर की बुक है उसको भी आप सेम इसी प्रोसेस से अवेल कर सकते हैं। कोई भी डाउट हो, कोई भी इशू हो, कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहाँ से भी जानकारी ले सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, या मेरी जो पर्सनल टेलीग्राम आईडी है उस पर मैसेज करके भी जानकारी ले सकते हैं। At the rate S C triple O seven ये मेरी पर्सनल टेलीग्राम आईडी है, इस पर मैसेज करके भी आप जानकारी ले सकते हैं। I hope आपके जो भी डाउट थे वो सारे क्लियर हो गए होंगे और वीडियो को आप शेयर ज़रूर कीजिए दोस्तों, जिससे कि जो भी कैंडिडेट हैं जो अब B.sc Nursing में या पैरामेडिकल कोर्सेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो वो समय रहते ही अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकें, क्योंकि 15 अगस्त लास्ट डेट है।
उसके बाद में 2022 सेशन के लिए आप फॉर्म फिल नहीं कर पाएंगे। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।